हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जनवरी 2024 के करंट अफेयर को कंप्लीट किया जा रहा है, जिसमें अभी तक इसके सात मेजर टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है। आज आर्ट एंड कल्चर को, एथिक्स को और गवर्नमेंट स्कीम को एक ही लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। वो साथ ही साथ ए जनवरी 2024 की मैगजीन का लास्ट चैप्टर होगा, मतलब कि इसका अंतिम लेक्चर होगा। इसके बाद आपकी जो फरवरी की मैगजीन जब आएगी तब आपका फरवरी 2024 का करंट अफेयर कंप्लीट कराया जाएगा। अभी ये मैगजीन आई नहीं है, जब आ जाएगी जब आपको ये सीक्वेंस वाइज प्रोवाइड कर दिया जाएगा। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको पीडीएफ प्राप्त होगी। और आपको अभी हाल ही में पीटी 365 भी चलाए जा रहे हैं, जिसमें आप जो भी अभ्यर्थी यूपीएससी 2024 को टारगेट कर रहे हैं तो वो ये पीटी 365 को ज़रूर देखें, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो कि एक अगर आप इस तरीके का मंथली कवर करते हैं तो उसमें तो आपका करंट अफेयर डिटेल में कवर अप हो जाता है, और डिटेल एग्जाम के टाइम पे एक शॉर्ट वे में अगर आपको करंट अफेयर चाहिए तो पीटी 365 बहुत अच्छे से कवर करता है। इस श्रृंखला को भी चलाया जा रहा है, जिसमें अभी तक उसके चार मेजर टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है, जिसमें पहले नंबर पर आपका पॉलिटी का आया था, उसको कवर किया था, फिर इकोनॉमी का आया, इकोनॉमी के बाद इसका इन्वायरमेंट का आया, इन्वायरमेंट के बाद आज ही आपका मतलब एक दिन पहले सोशल इशू का डाला हुआ है, जो कि एक ही क्लास में कवर किया गया। तो चार आपके पीटी 365 आ गए हैं, तो उनको आप देखेंगे, जो कि पीटी 365 2024 करके प्लेलिस्ट है, उसमें आपको ये सभी की वीडियो मिल जाएगी। चलिए तो शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले बता देते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद विस्तृत में चर्चा करते हैं। जैसे संस्कृति, आर्ट एंड कल्चर के संदर्भ में आता है कि इसमें यह मिताक्षरा कानून के बारे में संबंधित सुर्खियों में जैसे भौगोलिक संकेतक टैग, फिर आता है वीरभद्र मंदिर या लेपाक्षी मंदिर में, गुरुवायूर मंदिर, श्री कालाराम मंदिर, श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर, बड़नगर, पुंगनूर गाय, बारली जनजाति और ब्रू जनजाति, मदिका भाषा, पश्चिम बंगाल में राज्य दिवस और राज्य गीत अधिसूचित किए गए, स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस, राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। तो ये आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड टॉपिक है। अब आते हैं आपके एथिक्स से रिलेटेड, जिसमें बुद्ध की शिक्षाओं के संदर्भ में है, नेक व्यक्ति, कुत्तों द्वारा काटने की घटनाएं जिसमें आवारा कुत्तों के नियंत्रण में उत्पन्न होने वाली नैतिक चिंताओं के संदर्भ में, और सुर्खियों में रही योजनाएं जैसे सुकन्या समृद्धि योजना और परिशिष्ट को देखेंगे, जो कि भारत और विश्व के संदर्भ में रहेगा, और कुछ मुख्य चर्चित व्यक्तित्व भी रहेंगे जिनके बारे में संक्षिप्त में देखेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला टॉपिक आता है मिताक्षरा कानून या मिताक्षरा लॉ के संदर्भ में कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया है कि शून्य या अमान्य विवाह से पैदा हुए बच्चों को हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 के तहत माता पिता की संपत्ति में हिस्सेदारी से वंचित नहीं किया जा सकता है। और न्यायालय ने यह भी कहा है कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 मिताक्षरा कानून को मान्यता देता है, तो इसके संदर्भ में आता है। इससे संबंधित तथ्य आते हैं कि न्यायालय ने यह भी कहा है कि ऐसे बच्चों को एक ही पूर्वज के विस्तारित परिवार के सदस्य के रूप में मान्यता देनी चाहिए और इस प्रकार वे एक ही पूर्वज की संपत्ति के वैध उत्तराधिकारी होंगे या हिस्सेदार होंगे। तो चलिए जानते हैं कि मिताक्षरा कानून के बारे में कि यह कानून क्या है और इसे कब लाया गया था। हिंदू आप विभाजित परिवार में उत्तराधिकार संबंधी कानून दो प्राचीन विधियों या मान्यताओं पर आधारित होते हैं, जिन्हें मिताक्षरा और दायभाग कहा जाता है। मिताक्षरा कानून जो है वह याज्ञवल्क्य स्मृति पर विज्ञानेश्वर की टीका है और ऋषि याज्ञवल्क्य ने याज्ञवल्क्य की स्मृति की रचना की थी और विज्ञानेश्वर में ग्यारहवीं सदी के उत्तरार्ध और बारहवीं सदी के पूर्वार्ध में वह सक्रिय थे। यह सहदायिक या हमवारिस या समुत्तराधिकारी की अवधारणा को मान्यता देता है और इस अवधारणा को पैतृक परिवार का वह पैतृक संपत्ति के परिवार को सभी पुरुष सदस्यों द्वारा संयुक्त रूप से रखा जाता है। उन्हें संपत्ति में समान अधिकार प्राप्त होता है और इसका मतलब है कि इस पर संयुक्त अधिकार होता है और कोई वंशज ही इसका दावा कर सकता है। कॉर्पासेनरी अपने हिस्से का हस्तांतरित करने का पूर्ण अधिकार नहीं है क्योंकि उसका हिस्सा निश्चित या निर्धारित नहीं होता और इस कारण यह कोपार्सनरी के जन्म एवं मृत्यु के साथ उनके हिस्सों में बदलाव होता रहता है। मिताक्षरा विधि जो है वह बेटी में पैतृक संपत्ति में कोपार्सरी में नहीं बन सकती हो और ये अर्थात कोपार्सरी में संपत्ति में बेटी का अधिकार नहीं होता है। और हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 2005 में बेटियों को भी पैतृक संपत्ति में पुरुषों के समान कोपार्सरी ने बनने का अधिकार प्रदान किया गया। मिताक्षरा कानून देश में कुछ पूर्वी हिस्सों को छोड़कर पूरे भारत में लागू हो और देश के कुछ पूर्वी हिस्सों में दायभाग विधि के अनुसार पैतृक संपत्ति में संतानों के अधिकार का निर्धारण किया जाता है। मिताक्षरा कानून की पांच प्रमुख उपविधियां हैं, जिसमें पहली आती है द्रविड़ या मद्रास स्कूल ऑफ लॉ, दूसरी आती है महाराष्ट्र स्कूल ऑफ लॉ, तीसरी आती है बनारस स्कूल ऑफ लॉ और चौथी आती है मिथिला स्कूल ऑफ लॉ और पांचवी आती है पंजाब स्कूल ऑफ लॉ आती है। दायभाग विधि क्या होती है? यह जो विधि होती है इसे जीमूतवाहन ने इसकी रचना की हुई थी। यह उत्तराधिकार संबंधी नियम आध्यात्मिक लाभ के सिद्धांत पर आधारित होते हैं, जिसमें पिंड अर्पण यानी मृत पूर्वजों को चावल का गोला अर्पित करने से संबंधित माना जाता है। इसका केवल बंगाल और असम के कुछ हिस्सों में ही अनुसरण किया जाता है और इसकी कोई उपविधि नहीं है।
अब इनके अंतर को जान लेते हैं कि मिताक्षरा विधि और दाय विधि में क्या अंतर है। मिताक्षरा विधि है वह जो एक रूढ़िवादी विधि है और दायभाग विधि एक सुधारवादी विधि आती है। मिताक्षरा में पुत्र का जन्म होते ही पैतृक संपत्ति में उसका अधिकार उसके पिता के हिस्से में समान होता है और पुत्र इसमें जो दायभाग विधि है उसमें पुत्र को पैतृक संपत्ति का अधिकार केवल अपने पिता की मृत्यु के बाद ही प्राप्त होते हैं। इसमें मिताक्षरा विधि में पुत्र अपने जन्म के साथ सहदायक बन जाता है और जो दायभाग विधि होती है उसमें पुत्र पिता की मृत्यु के बाद सहदायक बनता है। मिताक्षरा विधि में सहदायक अधिकार दादा और परदादा की संपत्ति पर लागू होता है और दायभाग विधि में पिता अपने जीवन काल में अपनी संपत्ति का पूर्ण स्वामी होता है। मिताक्षरा विधि में कोई भी सदस्य अपना हिस्सा तीसरे पक्ष को हस्तांतरित नहीं कर सकता क्योंकि उसका हिस्सा निश्चित या निर्धारित नहीं होता है और दायभाग में कोई भी सदस्य अपना हिस्सा हस्तांतरित कर सकता है क्योंकि उसका हिस्सा निर्धारित होता है। अब आता है अन्य संबंधित तथ्य में। सबसे पहले आता है सापिंड विवाह के बारे में कि सापिंड विवाह जो रहा है वो चर्चा में क्यों रहा था और हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने इसके द्वारा क्या निर्णय दिया गया और इसे किस एक्ट के तहत लाया गया है, इनके संदर्भ में फुल डिटेल में पढ़ते हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट ने हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत सापिंड विवाह के विवाह पर प्रतिबंध की संवैधानिक वैधता को बरकरार रहा है रखा है, जिसमें न्यायालय ने कहा है कि यदि विवाह में जीवन साथी के चयन को विनियमित नहीं किया जाता है तो कौटुंबिक संबंधों को वैधता मिल सकती है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा फाइव भी सापिंड विवाह को प्रतिबंधित करता है और इस धारा के अनुसार किसी समुदाय में सापिंड विवाह की प्रथा होने या इनका रिवाज होने पर अनुमति दी जा सकती है। सापिंड विवाह में हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत किसी भी व्यक्ति को सापिंड नातेदारी निम्नलिखित के तहत मानी जाती है, जिसमें पहला आता है कि मातृपक्ष में तीन पीढ़ियों के भीतर सदस्य होना, दूसरा आता है पैतृक पक्ष की ओर से पांचवी पीढ़ी तक के सदस्य होना और तीसरा आता है संबंधित व्यक्ति के मातृ एवं पैतृक पक्ष के ऊपर की पीढ़ियों में पूर्वजों की पहचान की जाएगी और वह व्यक्ति पहली पीढ़ी का गिना जाएगा। दो व्यक्तियों को एक दूसरे का सापिंड तब कहा जाता है यदि उसमें एक निर्धारित पीढ़ियों के सापिंड नातेदारी के वंशज हों और दूसरा आता है कि दोनों का एक साझा वंशानुगत पूर्वज हो और यह पूर्वज सापिंड नातेदारी की निर्धारित सीमा में होना चाहिए, इसके अंतर्गत आता है। अब संबंधित सुर्खियों के संदर्भ में आता है सबसे पहले भौगोलिक संकेतक। भौगोलिक संकेतक जो है वह एक टैग होते हैं जिन्हें जीआई टैग कहा जाता है। यह उत्पादों पर उपयोग किए जाने वाला एक प्रकार का चिन्ह या साइन होता है। जब इस साइन का मतलब होता है कि उत्पाद के किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र से संबंधित होना चाहिए और उत्पाद में मौजूद विशेष गुण भी उस भौगोलिक क्षेत्र के कारण ही है, इसके संदर्भ में होना चाहिए, तो उसे जीआई टैग, उस उत्पाद को जीआई टैग दिया जाता है। और अब ये किस क्षेत्र का है, किस राज्य का है, तो उसकी ये विशेषता बताता है और उस जगह के मतलब कि इस भौगोलिक संकेतक के नाम पर ही उस जगह की पॉपुलरिटी को जाना जाता है।
अलग अलग राज्यों के सत्रह उत्पादों को जीआई संकेतक में दिया गया है। तो चलिए जानते हैं कि अभी जीआई टैग में जो नए उत्पाद जोड़े गए हैं वह किस किस राज्यों में जोड़े गए हैं। जैसे उड़ीसा, उड़ीसा में लांजिया सा, साउरा पेंटिंग, डोंगरिया कोंद साल, खजूरी गुड़, ढेकनाल मगजी, सिमलीपाल काई चटनी, नयागढ़ कांतिमुड़ी बैगन और कोरापुट काला जीरा चावल, ये अभी नए उत्पाद जोड़े गए हैं। फिर आता है अरुणाचल प्रदेश, जहाँ पर हथकरघा, कालीन, बांचो, काष्ठ शिल्प आदि केकिर या अदरक आते हैं। पश्चिम बंगाल में तंगेल साड़ी, गारस साड़ी, कोरियल साड़ी, काला नोनिया चावल और सुंदरबन शहद आते हैं। जम्मू और कश्मीर में रामवन अनारदाना है और गुजरात में कच्छ का खारेक आता है। श्री वीरभद्र मंदिर या लिपाक्षी मंदिर के बारे में जानते हैं कि जो श्री वीरभद्र मंदिर या लिपाक्षी मंदिर के नाम से इसे वीरभद्र मंदिर को लिपाक्षी मंदिर के नाम से जाना जाता है। चलिए तो जानते हैं वीरभद्र या लेपाक्षी मंदिर के बारे में कि ये हाल में चर्चा का विषय क्यों बना है। तो इसके जानने के पहले इसकी हिस्ट्री को देख लेते हैं कि इसे किन के द्वारा बनाया गया था और किस शताब्दी में इनका निर्माण हुआ था और ये वीरभद्र मंदिर जो बनाया गया है वह किस भगवान के देवता इस मंदिर में विराजमान है। कि वीरभद्र मंदिर जो है वह आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में स्थित है। इसे सोलहवीं शताब्दी में विजयनगर साम्राज्य के दौरान बनाया गया था। यह तीन मंदिरों के साथ त्रिकुट शैली में निर्मित है और ये तीन मंदिर हैं जिनमें वीरभद्र अधिष्ठाता देव भगवान शिव है और पापनाश्वर और रघुनाथ आते हैं। यह मंदिर नंदी या भगवान शिव का बैल की सबसे ऊंची एकाश मूर्ति तथा सात फनों वाले सर्प के साथ नाग शिव लिंग के लिए प्रसिद्ध है और मंडप व प्रदक्षिणापथ की दीवारों व छतों पर फ्रेस्को पद्धति से चित्रकारी की गई है और इन चित्रकारियों में रामायण व महाभारत के आख्यानों, देवी देवताओं, पौराणिक कथाओं जैसे देवी पार्वती का विवाह आदि चिन्हित किया गया और इसे यूनेस्को के विश्व विरासत स्थलों की संभावित सूची में शामिल किया गया है। फिर आता है गुरुवायूर मंदिर, जो कि दक्षिण भारत के द्वारका के नाम से इसे जाना जाता है। इस मंदिर में आराध्य देव भगवान विष्णु की पूजा की जाती है और मंदिर में भगवान गुरुवायूरप्पन की पूजा भी की जाती है, जो भगवान कृष्ण का बाल स्वरूप है। मंदिर में अधिष्ठात्री देवी खड़ी मुद्रा में स्थापित की गई हैं, जिन्होंने चार हाथ शंख, सुदर्शन चक्र, कमल और गदा धारण किए हुए हैं। इस मूर्ति को पाताल अंजना नाम के पत्थर से बनाया गया है। वो मंदिर में इस तरह से बनाया गया है कि सूर्य की पहली किरणें सीधे भगवान कृष्ण के चरणों पर, विष्णु के चरणों पर पड़ती हैं। इस मंदिर को उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस में अस्पृश्य समझी जाने वाली जातियों को मंदिर में प्रवेश दिलाने के लिए कैलपक्कन या केरल गांधी के नेतृत्व में गुरुवायूर सत्याग्रह शुरू किया गया और इस सत्याग्रह के परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ छत्तीस में त्रावणकोर मंदिर में अस्पृश्य समझी जाने वाली जातियों के प्रवेश की उद्घोषणा की गई और यह मंदिर हाथियों की दौड़ के लिए भी जाना जाता है, जिन्हें अनायोत्तम कहा जाता है। अब आता है श्री कालाराम मंदिर। कालाराम मंदिर जो है प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र के नासिक जिले में गोदावरी नदी के तट पर स्थित कालाराम मंदिर के दर्शन किए।
कालाराम मंदिर का निर्माण सत्रह सौ बयासी में सरदार रंगराव ओधिकर द्वारा एक पुराने लकड़ी के मंदिर के स्थान पर किया गया था, जिसमें माना जाता है कि यह मंदिर उस स्थान पर है जहां भगवान राम अज्ञातवास के दौरान रहे थे। इस मंदिर का नाम भगवान राम की काली रंग की एक मूर्ति पर रखा गया और नब्बे वर्ष पहले दलितों के लिए मंदिर में प्रवेश के अधिकार की मांग को लेकर इस स्थान पर बाबा साहेब अंबेडकर ने एक ऐतिहासिक आंदोलन का नेतृत्व भी किया था। नेक्स्ट आता है श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर। श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर जो है वह तिरु तिरुवरंग तिरुपति के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर में अधिष्ठात्री देवता भगवान रंगनाथ या भगवान विष्णु हैं, जिन्हें शयन मुद्रा दर्शाया गया। इन मंदिर का निर्माण द्रविड़ शैली में किया गया हो। मंदिर परिसर में मूर्ति युक्त इक्कीस गोपुरम, पचास छोटे छोटे देवालय और नौ पवित्र कुंड हैं। यह मंदिर एक मंदिर भर नहीं है बल्कि एक मंदिर नगरी भी है और यहाँ सप्त प्रकारम जैसे गर्भगृह के चारों ओर का घेरा के लिए प्रख्यात है। यह भगवान विष्णु के 108 दिव्य देशम मंदिरों में से एक है और यह मंदिर कावेरी और कोलिदम नदियों के घिरे श्रीरंगम द्वीप पर स्थित है और कोलिदम कावेरी की सहायक नदी होती है। अब आता है बड़े नगर के बारे में। बड़नगर जो है वह भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान या आईआईटी खड़गपुर के एक संयुक्त अध्ययन में बड़नगर को 800 ईसा पूर्व की मानव बस्ती के प्रमाण मिले हुए हैं। यह बस्ती उत्तर वैदिक या पूर्व बौद्ध महाजनपदों या कुलीन गणराज्यों की युग का प्रतीत होता है और इसे इस शहर की प्राचीनता का पता चलता है। बड़नगर के बारे में यह यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की एक अस्थायी सूची में शामिल है और यहाँ खुदाई के कई चरणों में इतिहास का पता चलता है और इससे यह भी पता चलता है कि यह एक बहुसांस्कृतिक और बहुधार्मिक हिंदू बौद्ध जैन इस्लाम केंद्र था और यह मुंडेरा के निकट है, जो कि सूर्य मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। और इनका ऐतिहासिक स्थल हाटकेश्वर मंदिर, शर्मिष्ठा झील आदि आता है। अब आता है पुंगनूर गाय के बारे में। पुंगनूर गाय जो है वह आंध्र प्रदेश के चित्तौड़ जिलों में पुंगनूर गांव को की स्थानिक नस्ल है। इस नस्ल की कम होती जा रही आबादी को देखते हुए आंध्र प्रदेश सरकार ने मिशन पुंगनूर आरंभ किया है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने जीन बैंक ने इस नस्ल के सीमेन को क्रायो में संरक्षित किया हुआ है। पुंगनूर गाय की विशेषताओं को देखा जाए तो यह दुनिया की कुबड़ वाली सबसे छोटी आकार की मवेशी नस्लों से एक होती है। इसका कद जो है वह सत्तर से नब्बे सेंटीमीटर और वजन एक सौ बारह से एक सौ पंद्रह से दो सौ किलोग्राम होता है। यह लघु आकार की डेयरी फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए इस नस्ल के आदर्श माना जाता है। इसका दूध उच्च गुणवत्ता वाला माना जाता है क्योंकि इसमें फैट या प्रचुर वर्षा प्रचुर मात्रा में होता है और इसके दूध में आठ परसेंट तक फैट की मात्रा होती है, जबकि आम नस्ल की गाय के दूध में फैट की मात्रा तीन परसेंट से तीन दशमलव पाँच परसेंट होती है। दूध का उत्पादन गाय एक बार बछड़े को जन्म देने के बाद औसतन 546 किलोग्राम दूध देती है और इस गाय के दूध में औसतन पाँच से आठ प्रतिशत का फैट होता है। चलिए तो इसके संदर्भ में ये जानते हैं कि इसे किस क्षेत्र में पाला जाता है। जब ये अलग से महत्वपूर्ण है, मतलब कि अलग ही विशेषता रखती है, तो इसके लिए कोई क्षेत्र निर्धारित होगा, तो ये किस क्षेत्र में पाली जाती है। जैसे इन्हें किसी भी क्षेत्र में पाला जा सकता है, मतलब कि इनके पालने के लिए कोई क्षेत्र डिसाइड नहीं है, यहाँ कहीं भी इन्हें पाला जाता है। ये सूखा सहिष्णु होती हैं कि अर्थात अधिक यह अधिक गर्मी में सहन कर सकती हैं और यह कम चारा पर भी जीवित रह सकती हैं, मतलब कि अधिक गर्मी को भी सहन सकती हूँ और अगर चारा ना मिले, मतलब कि एक लिमिटेड अमाउंट में का चारा मिलता है, तो भी वह खा के जिंदा रह सकती हैं। यह सूक्ष्म मौसम में के चारों जैसे कि घास, पुआल आदि पर भी जीवित रह सकती हैं। सांस्कृतिक महत्व को देखा जाए तो तिरुपति तिरुमाला मंदिर सहित आंध्र प्रदेश के कई मंदिर इसके दूध का उपयोग क्षीराभिषेकम के लिए करते हैं। अब आता है कि भारत में देसी नस्ल के अन्य मवेशी के बारे में जानते हैं, जैसे नस्ल साहिवाल नस्ल जो है वह पंजाब और राजस्थान में पाई जाती है। लाल सिंधी नस्ल उड़ीसा, तमिलनाडु, कर्नाटक में। गिर जो है वह गुजरात में, देवनी महाराष्ट्र, कर्नाटक में, थार पारकर, संचोरी राठी, नागोरी राजस्थान में, ओंगोल आंध्र प्रदेश में, कांकरेज गुजरात राजस्थान में, मालवी निमाड़ी में मध्य प्रदेश में, जो कि मध्य प्रदेश में है, और हल्लीकर मलनाड गिद्दा अमृत महल कर्नाटक में पाई जाती है। अब आता है बारली जनजाति। वारली जनजाति में महाराष्ट्र के संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के नज़दीक के तेंदुओं के साथ शांतिपूर्ण सह अस्तित्व में रहने की एक मिसाल कायम की है। यह जनजाति तेंदुए या बाघोवा को देवता मानकर उसका संरक्षण करती है। वारली जनजाति के बारे में यह महाराष्ट्र क्षेत्र की सबसे बड़ी जनजातीय आबादी में से एक है, जो मुंबई के बाहरी इलाके में उत्तरी सह्याद्री में रहती है। इसके अंतर्गत यह जो जाति है वह वारली भित्ति चित्रण के लिए भी प्रसिद्ध है और इस चित्रकला की शैली का उद्भव दसवीं शताब्दी ईसा भी माना जाता है और इसे आमतौर पर आम जन जीवन के लिए दिनचर्या और आसपास के परिवेश से परिवर्तित होते हैं। चित्र बनाने के लिए प्राकृतिक प्राकृतिक सामग्री और रंगों का उपयोग किया जाता है और ये चित्र बांस की लकड़ी से बने ब्रश से बनाए जाते हैं। अब आती है ब्रू जनजाति। ब्रू जनजाति जो है मिजोरम के ब्रू शरणार्थियों का एक अंतिम समूह स्थायी रूप से त्रिपुरा में बस गया है। इस समुदाय में त्रिपुरा में बसाने का निर्णय 2020 में केंद्रीय गृह मंत्रालय त्रिपुरा और मिजोरम के बीच हस्ताक्षरित एक समझौते के अनुसार लिया गया है। ब्रू जनजाति के बारे में जो कि एक रियांग के नाम से जानी जाती है और इसे पूर्वोत्तर भारत की स्थानिक जनजाति कहा जाता है, जो कि अधिकांश संख्या में त्रिपुरा, मिजोरम, असम में निवास करती है। इसे त्रिपुरा में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह के रूप में मान्यता प्राप्त है और ब्रू लोग काबरू भाषा बोलते हैं, जिसका संबंध तिब्बती बर्मी भाषा परिवार से होता है। यह समुदाय झूम कृषि एवं खाद्य संग्रह गतिविधियों पर निर्भर होती है और यह जनजाति होजागिरी नृत्य भी करती है, इसके अंतर्गत आता है।
मदिका भाषा, मदिका भाषा जो है वर्तमान में मदिका भाषा को बोलने वाले केवल दो व्यक्ति हैं, इसलिए यह भाषा विलुप्त होने की कगार पर है। मदिका भाषा के बारे में कि यह भाषा चकलिया समुदाय द्वारा बोली जाती है और इस भाषा की अपनी कोई लिपि नहीं है। इस भाषा में बहुत हद तक हव्यक कन्नड़ के तत्व मौजूद होते हैं और हव्यक कन्नड़ कन्नड़ भाषा का प्राचीन रूप है। इस भाषा में तेलुगु, तुलु, कन्नड़, मलयालम का मिश्रित रूप आता है। लुप्तप्राय भाषाओं की रक्षा के लिए कुछ पहलें शुरू की गई हैं कि पहला आता है कि लुप्तप्राय भाषाओं की सुरक्षा और संरक्षण के लिए योजना, दूसरा आता है केंद्रीय विश्वविद्यालय में लुप्तप्राय भाषाओं के लिए केंद्र की स्थापना करना होता है। अब आता है कि पश्चिम बंगाल में राज्य दिवस और राज्य गीत अधिसूचित किए गए, जिसमें पश्चिम बंगाल ने पोइला बोईसाख या पहला वैशाख को राज्य दिवस और बांग्ला माटी या बांग्लार जोल जल को राज्य गीत के रूप में अधिसूचित किया हुआ है। पोइला बोईखाक बंगाली कैलेंडर वर्ष के बैसाख माह का पहला दिन होता है, जिसे बांग्ला दिवस के नाम से जाना जाता है। पोइला वैशाख पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, झारखंड, असम में बंगाली समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला एक महत्वपूर्ण त्यौहार है और इसे 2023 में 15 अप्रैल को मनाया गया था। बांग्लार माटी बांग्लार जोल गीत रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा हुआ है। स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस के बारे में कि आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस का अनावरण किया गया है। यह बी आर अंबेडकर की 206 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा है और यह वर्तमान में डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है। अन्य प्रसिद्ध मूर्तियों में देखा जाए तो स्टैचू ऑफ यूनिटी केवड़िया गुजरात में सरदार पटेल की प्रतिमा है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी हैदराबाद के शमशाबाद में तेलंगाना के रामानुजाचार्य की प्रतिमा है। स्टैचू ऑफ बिलीफ या विश्वास स्वरूपम यह भगवान शिव की प्रतिमा है। फिर आता है राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार। यह जो पुरस्कार है इसे भारतीय विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा प्रथम राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार का नामांकन मांगा गया। इससे पहले दिए जा रहे 300 से अधिक पुरस्कारों की जगह इन्हें शुरू किया गया था और इस पुरस्कार के शोधकर्ताओं, प्रौद्योगिकीविदों और नवप्रवर्तकों के उत्कृष्ट एवं प्रेरक वैज्ञानिक तकनीकी व नवाचार संबंधी योगदान को सम्मानित किया गया। इस पुरस्कार को चार श्रेणियों में दिया जाता है, जिसमें विज्ञान रत्न, विज्ञान श्री, विज्ञान युवा, शांति स्वरूप भटनागर और विज्ञान टीम शामिल है। यह पुरस्कार केवल असाधारण मामलों के लिए ही मरणोपरांत दिया जाता है और यह पुरस्कार हर साल 23 अगस्त को दिया जाएगा और सरकार ने प्रतिवर्ष 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है और ऐसा इसलिए क्योंकि इस दिन चंद्रयान थ्री मिशन की चंद्रमा पर सफल सॉफ्ट लैंडिंग हुई थी। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 भारत के राष्ट्रपति ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार विजेताओं को सम्मानित किया है। यह युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय खेल पुरस्कार विजेताओं की घोषणा की जाती है। इस पुरस्कार में छह प्रमुख पुरस्कार शामिल हैं, जिसमें पहला आता है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जो कि देश का सर्वोच्च खेल सम्मान है। दूसरा आता है अर्जुन पुरस्कार, जो कि किसी खिलाड़ी को लगातार चार वर्षों की अवधि तक अच्छा प्रदर्शन करने के लिए दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार यह प्रशिक्षकों को दिया जाने वाला सर्वोच्च खेल सम्मान है। मेजर ध्यानचंद पुरस्कार यह खिलाड़ी को जिसके जीवन भर की उपलब्धियों के लिए दिया जाता है। और पांचवा पुरस्कार आता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, जो कि यह ट्रॉफी अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाली टीम को दिया जाता है। और राष्ट्रीय खेल पुरस्कार पुरस्कार प्रोत्साहन पुरस्कार में पुरस्कार उन संगठनों या कॉरपोरेट को दिया जाता है जो खेलों को प्रोत्साहन प्रदान करते हैं। अब आता है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के बारे में, जिसे राष्ट्रपति ने 19 बच्चों को यह पुरस्कार दिया है। इसे हर साल महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। इस पुरस्कार में 15 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को प्रदान किया जाता है, जिसमें छह श्रेणियां होती हैं। पहली श्रेणी में वीरता, दूसरी में कला और संस्कृति, तीसरी में पर्यावरण, चौथी में नवाचार, पांचवी में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और छठी में सामाजिक सेवा एवं खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया जाता है। पुरस्कार के तहत एक पदक, प्रमाण पत्र, प्रशस्ति पुस्तिका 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 दी जाती है और यह पुरस्कार गणतंत्र दिवस से एक सप्ताह पहले दिया जाता है। पुरस्कार विजेताओं को व्यक्तिगत रूप से पुरस्कार प्राप्त करना होता है। हालांकि बहादुरी के मरणोपरांत बाल शक्ति पुरस्कार दिए जाते हैं, जिनमें ये सब पुरस्कार केवल भारत के नागरिक बच्चों को ही दिए जाते हैं। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, यह जो पुरस्कार है इसे उत्तर प्रदेश के साठ पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल का चयन 2024 में किया गया। इस पुरस्कार के बारे में इसे हर साल 23 जनवरी जो कि पराक्रम दिवस के तौर पर मनाते हैं, जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के उपलक्ष्य में पराक्रम दिवस को मनाया जाता है। तो इसी 23 जनवरी को इस पुरस्कार की घोषणा की जाती है और सरकार 2021 से इन पुरस्कार को दे रहा है और हर साल 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। इस पुरस्कार को आपदा प्रबंधन में व्यक्तियों और संगठनों को उनके अमूल्य योगदान, निःस्वार्थ सेवाओं की मान्यता प्रदान करता है और यह पुरस्कार केवल भारतीय नागरिक और भारतीय संस्थान को दिया जाता है और कोई भी व्यक्ति या संस्था किसी भी व्यक्ति या संस्था को पुरस्कार के लिए नामांकित कर सकती है, इसके अंतर्गत आता है। यहाँ पर आपका संस्कृति से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। अब आता है नीति शास्त्र या एथिक्स के बारे में। सबसे पहले आता है बुद्ध की शिक्षाओं के संदर्भ में, जैसे हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति ने एशियाई बौद्ध शांति सम्मेलन की बारहवीं महासभा को संबोधित किया है और इसे बुद्ध की शिक्षाओं के महत्व पर जोर दिया है, इसके अंतर्गत आता है। चलिए तो जानते हैं कि बुद्ध की प्रमुख शिक्षाओं के बारे में कि इसके अंतर्गत इनकी बुद्ध की कौन कौन सी शिक्षाएं। बुद्ध जो है वह छठी शताब्दी ईसा पूर्व में इन्होंने महात्मा बुद्ध ने उपदेश दिया था, जिसमें जीवन में सर्वत्र दुख है और इन दुखों से मुक्ति पाने के लिए व्यक्ति को अपनी इच्छाओं पर विजय पाना है। बुद्ध की शिक्षाएं में चार आर्य सत्य और अष्टांगिक मार्ग शामिल है। तो ये चार आर्य सत्य कौन कौन से हैं? जैसे पहला आता है कि संसार में दुख है, यानी कि सारा संसार उसमें पीड़ित है। दूसरा आता है कि दुख है तो दुख का कारण है, दुख का कारण है तो जो एक इकाई नहीं हो वह बाहर है, कड़ियों का चक्र है जिसका मूल कारण अज्ञान है।
दुख का मूल कारण अज्ञान है, जिसे दूर हो जाए या दूर दुख का अंत हो जाए, या इसका तीसरा है। और चौथा आता है कि अष्टांगिक मार्ग पर अपना कर दुखों का अंत किया जा सकता है, जो इनके चार सत्य आते हैं। अष्टांगिक मार्ग में जो कि दुख के अंत का रास्ता होता है, जिसमें दुख से मुक्ति के आठ उपायों को बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग कहा गया है, जिसमें सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्म, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि शामिल होता है। बुद्ध ने मध्य मार्ग, जो कि ना तो बहुत कठोर तप और ना ही बहुत अधिक विलासितापूर्ण जीवन के आधार पर सरल और सात्विक जीवन जीने का उपदेश दिया हुआ है। इनके अलावा बौद्ध नीतिशास्त्र में चार आर्य सत्य में चौथे का विस्तार से वर्णन किया गया है, जिसमें मोक्ष के साधन के रूप में त्रिरत्न, जिसमें ज्ञान, प्रज्ञा, शील या नैतिक आचरण और समाधि मतलब एकाग्रता का वर्णन करता है। बौद्ध भिक्षुओं के लिए पांच नियम बनाए पालन किया गया है, जिनमें पांच नियम हैं, जिसमें सत्य, झूठ ना बोलना, अहिंसा मतलब हिंसा ना करना, अस्तेय चोरी ना करना, ब्रह्मचार व्यभिचारी ना करना और मादक द्रव्यों का सेवन ना करना इसके अंतर्गत आता है। अब आता है कि वर्तमान समय में बुद्ध की शिक्षाओं की प्रासंगिकता के बारे में, कि पहले नंबर पर आता है कि लालच एवं इच्छाओं से युक्त उपभोक्तावादी और भौतिकवादी मानसिकता को नियंत्रित करना है, जिससे आंतरिक संतुष्टि की खोज करने के लिए प्रेरित करना होता है। अभी हाल ही में भारत में जो मिशन लाइफ चलाया गया है, उसमें इस संकल्प को परिकल्पित किया गया है। दूसरा आता है वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा देना। यह जो है वह माइंडफुलनेस और एकाग्रता और सही समझ को प्रोत्साहित करने से व्यक्ति के प्रश्न और इसमें किसी घटना के कारण जानने की प्रवृत्ति को बढ़ावा मिलता है। नागरिक केंद्रित शासन में सम्यक वाणी, सम्यक कर्म, आजीविका प्रशासन को नागरिक कल्याण और समावेशिता को प्राथमिकता देने हेतु अधिक संवेदनशील और सेवा संचालित बनाने में मदद कर सकती है। वन संरक्षण के संदर्भ में बौद्ध मठों के नियमों में पौधों और पेड़ों की कटाई में प्रतिबंधित करता है, जो कि समुदाय आधारित वन प्रबंधन के माध्यम से समकालीन वनोन्मूलन का समाधान करने में मदद कर सकती है। संधारणीय विकास में भी होता है, शांति, सद्भाव एवं सह अस्तित्व की भावना होती है, अंतर्धार्मिक सौहार्द की प्रवृत्ति देखने को मिलती है, नैतिक मार्गदर्शिता होती है, जिनमें जैसे वर्तमान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बायोटेक्नोलॉजी जैसी अग्रणी पौधे प्रौद्योगिकी का विकास हो रहा है। संघर्ष का शांतिपूर्ण समाधान इसके अंतर्गत आता है। निष्कर्ष के तौर पर देखा जाए तो बुद्ध की शिक्षाएं केवल मानव जाति के अस्तित्व पर केंद्रित नहीं है, बल्कि वह संसार के सभी प्राणियों एवं प्राकृतिक जगत की भलाई के साथ साथ नैतिक अनुशासनों के पालन के माध्यम से मानव मुक्ति पर बल देती हैं। अब आता है नेक व्यक्ति या गुड सेमेरिटन्स के बारे में कि इसके संदर्भ में महात्मा गांधी ने कहा है कि स्वयं को खोजने का सबसे अच्छा तरीका है कि स्वयं को दूसरों की सेवा में समर्पित कर देना। गुड सेमेरिटन या नेक व्यक्ति के संदर्भ में प्रस्तावना दी गई है कि यह इस मामले से संबंधित है जिसमें दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि जो व्यक्ति संकट में फंसे व्यक्ति की मदद करना चाहता है उसे दया दिखाने के लिए परेशान नहीं किया जाना चाहिए। और इसके अलावा दिल्ली हाई कोर्ट ने यह भी कहा है कि सार्वजनिक सड़क या राजमार्ग पर किसी घायल की मदद करना हर व्यक्ति का मुख्य कर्तव्य है। तो इनके संदर्भ में कहा हुआ है। तो विभिन्न हितधारक एवं हित के हित बारे को देखें तो जैसे गुड सेमेरिटन के हित या लाभ को देखा जाए तो इसमें संकट में पड़े लोगों की सहायता करना एक व्यक्ति का उत्तरदायित्व एवं कर्तव्य है और उनसे यह अपेक्षा करना कि दूसरों की मदद करने के बदले उन्हें अधिकारियों द्वारा परेशान नहीं किया जाएगा या लंबी कानूनी औपचारिकताओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। वह व्यक्ति जिसे सहायता की आवश्यकता है उसके लिए उम्मीद करना है कि हर व्यक्ति करुणा और समानुभूति दिखाते हुए गुड सेमेरिटन की तरह व्यवहार करेगा। सरकार के संदर्भ में देखा जाए तो सरकार को गुड सेमेरिटन के कार्य को फायदा होता है और इससे नागरिकों की जान बचती है। विधि आयोग के अनुसार सड़क दुर्घटना में घायल हुए व्यक्ति को यदि समय पर चिकित्सा देखभाल मिल जाती है तो विशेषकर गोल्डन आवर के दौरान इसे 50 परसेंट से अधिक मौतों से रोका जा सकता है। और यह पुलिस एवं अन्य संबंधित प्राधिकरण में देखा जाए तो यह एक सभी जानकारी महत्वपूर्ण जानकारी एकत्रित करता है और यह भी प्रयास करता है कि गुड सेमेरिटन में किसी भी तरह में से परेशान ना किया जाए और जैसे जांच में शामिल ना करके उसे संदिग्ध ना मानकर उसे प्रत्यक्षदर्शी बनाने के लिए बाध्य ना करके आदि के द्वारा होता है। कुछ ऐसे मुद्दे भी होते हैं जो गुड सेमेरिटन के कार्यों में बाधा डालते हैं, जैसे पहला आता है उदासीनता का होना, जो कि सामान्यतः लोगों की ज़रूरत के समय किसी इंसान की ज़िंदगी को बचाने से ज़्यादा अपने हितों को प्राथमिकता देते हैं। फिर आता है स्वार्थ या असंवेदनशीलता, जो कि आधुनिक समय में समाज के अधिकांश लोगों में आत्मकेंद्रित प्रवृत्तियां बढ़ रही हैं उसके संदर्भ में। दर्शक की उदासीनता के संदर्भ में यह स्थिति होती है जिसमें जिम्मेदारी के प्रसार की ओर ले जाते हैं। जनता की प्रतिकूल निर्णय, जो कि घायल की मदद करने वाले व्यक्ति को लगता है कि कहीं भीड़ द्वारा उसे इस घटना के लिए दोषी ना मान लिया जाए। कानूनी मुद्दे, जो कि कानूनी मामले में फंसने का डर लोगों के आने आगे आने और दूसरों की मदद करने के लिए एक प्रमुख बाधा के रूप में कार्य करता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है कि गुड सेमेरिटन और भारत में कानूनी प्रावधान के संदर्भ में देखा जाए तो एक व्यक्ति जो किसी भी दुर्घटना, क्रैश या आपातकालीन चिकित्सा स्थिति या आपातकालीन स्थिति में किसी घायल व्यक्ति को तत्काल सहायता या आपातकालीन देखभाल प्रदान करने के उद्देश्य से आगे आता है तो ऐसे कार्य को किसी भी पैसे या पुरस्कार की अपेक्षा किए बिना देखभाल या विशेष संबंध के किसी भी कर्तव्य के बिना स्वेच्छा से किया जाता है। और सेव लाइफ फाउंडेशन द्वारा एक जनहित याचिका जारी की गई थी जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को सड़क दुर्घटना के संबंध में दिशा निर्देश जारी किया था और कहा था कि गुड सेमेरिटन किसी भी घायल व्यक्ति को नज़दीकी अस्पताल ले जा सकता है और उसे वहां से तुरंत जाने की अनुमति दी जाएगी और उसे कोई भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। मतलब कि ऐसा कि अगर आप कहीं जा रहे हैं, जैसे आप किसी कार्य के लिए जा रहे हैं, बीच में कोई सड़क दुर्घटना हो गई या फिर कोई आपातकालीन परिस्थिति आ गई, तो इस आपातकालीन परिस्थिति में आप अगर अपना काम छोड़ के उस व्यक्ति जो जोखिम है या फिर उसका एक्सीडेंट हो गया है तो आप उसको अस्पताल ले जा रहे हैं, तो अस्पताल ले जाने के टाइम पे आपने उसको हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया, तो उसके बाद जब व्यक्ति वापस आएगा, जैसे आप उस वो काम करके वापस आएंगे तो उससे कोई क्वेश्चन पूछे नहीं, पूछा नहीं जाएगा, ना उसको किसी भी तरीके से बाध्य किया जाएगा। तो इनके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं, क्योंकि ऐसी घटनाएं जो हैं वह होती रहती हैं और इसमें एक गुड सेमेरिटियन के संदर्भ में एक प्रावधान भी एक व्यक्ति के संदर्भ में लाया गया है कि ऐसे व्यक्तियों को इन कहा जाएगा और ये जो होंगे वह किसी सिविल या आपराधिक उत्तरदायित्व के लिए भी उत्तरदायी नहीं होंगे और इन्हें अस्पतालों के लिए संबंध में एक चार्टर प्रकाशित करना चाहिए जिसमें इसमें यह लिखा होना चाहिए कि घायल व्यक्ति की मदद करने वाले किसी भी व्यक्ति को वे हिरासत में नहीं लेंगे और इलाज के लिए पैसे जमाने के लिए करने के लिए बाध्य नहीं करेंगे। मतलब कि आप अगर एडमिट कराए हो तो आपने एक गुड सेमेरिटन व्यक्ति का दायित्व निभाया है, तो आपसे कोई भी व्यक्ति या मतलब कि जो हॉस्पिटल में आप अगर उसको एडमिट करके आए हो किसी भी व्यक्ति तो को आपके लिए इसके लिए बाध्य नहीं कर सकता है कि आप इसका पैसे दीजिए या फिर कोई भी व्यवस्था प्रोवाइड कराइए। आपका जितना ड्यूटी है, आप जितना कर सकते हैं आपने कर दिया, तो उसके संदर्भ में ये बाध्यकारी होगा और नहीं होगा उसके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइनें इस तरीके से दी हुई हैं। गुड सेमेरिटन को सुरक्षा प्रदान करने के लिए मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 में धारा एक सौ चौंतीस ए को भी जोड़ा गया। भारत में हम गुड सेमेरिटन की संस्कृति को कैसे बढ़ावा दे सकते हैं, जैसे कि कानून में सुधार करके, जो कि गुड सेमेरिटन की सुरक्षा के लिए मोटर वाहन अधिनियम 1988 के कठोर प्रावधान जोड़े जा सकते हैं। अस्पतालों और पुलिस स्टेशनों में गुड सेमेरिटन से संबंधित childs of charter of rights प्रकाशित कर सकते हैं। गुड सेमेरिटन को पुरस्कार एवं मान्यता दी जा सकती है, जैसे ऑपरेंट कंडीशनिंग का उपयोग इस संबंध में किया जा सकता है। फिर आता है कि लोगों को जागरूकता का प्रसार करना, सर्वश्रेष्ठ कार्यप्रणालियों को अपनाना होता है। अपनी योग्यता की परीक्षण कीजिए के संदर्भ में इसमें एक इस तरीके से प्रश्न और उत्तर दिया गया है, जिसका उत्तर आप एक प्रैक्टिस के तौर पर कर सकते हैं। अब आता है क्वेश्चन कि कुत्तों द्वारा काटने की घटना या आवारा कुत्तों के नियंत्रण में उत्पन्न होने वाली नैतिक चिंताओं के बारे में कि 2019 की पशुधन जनगणना जनगणना के अनुसार भारत में आवारा कुत्तों की आबादी लगभग 1.5 करोड़ है। इसके कारण वैश्विक पटल पर भारत की छवि कुत्ते के काटने और रेबीज की राजधानी के रूप में है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार 2019 में भारत में कुत्तों को काटने के लिए चार हज़ार एक सौ ऐसे मामले सामने आए हैं जिससे इंसानों की मौत हो गई और आवारा कुत्तों के प्रबंधन को लेकर चिंता बढ़ रही है। हितधारक और फायदे एवं भूमिका को देखा जाए तो पशु कल्याण संगठन या कार्यकर्ता के संदर्भ में आता है कि आवारा कुत्तों को आश्रय, भोजन उपलब्ध कराना और पशु संबंधी अपशिष्टों का प्रबंध करना है, बचाव और पुनर्वास का प्रयास करना, मानवीय व्यवहार की वकालत करना और जिम्मेदार पालतू पशु का स्वामित्व बढ़ाना होता है। पालतू जानवर के मालिक के संदर्भ में कि अपने पालतू जानवरों की जिम्मेदारी लेना और आवारा कुत्तों की आबादी को बढ़ाने में योगदान नहीं देता है और पालतू जानवरों का समय पर टीकाकरण कराना है। अब आता है स्थानीय प्राधिकारी के संदर्भ में कि आवारा कुत्तों को आबादी को नियंत्रित करना और उनका कल्याण सुनिश्चित करना, आवारा कुत्तों का प्रभावी टीकाकरण और नसबंदी सुनिश्चित करना, सरकार के लिए या पशु नियंत्रण के लिए उचित नीतियां या कानून तैयार करना और कुत्ते के काटने के मामले में पागल कुत्तों को निपटने के लिए मानक संचालन प्रक्रियाओं को अपनाना होता है। आवारा कुत्तों के नियंत्रण से जुड़े नैतिक पहलुओं को देखा जाए तो इसमें पहला आता है परित्याग होना, कि पालतू जानवरों को छोड़ देना एक अनैतिक कार्य होता है जिससे अक्सर अनैतिक और गैर जिम्मेदाराना व्यवहार माना जाता है। विभेदक व्यवहार में यह कुत्तों की विभिन्न श्रेणियों और नस्लों के साथ अलग अलग व्यवहार को भी लेकर कुछ चिंताएं हैं। साहचर्य और जिम्मेदारी के संदर्भ में आता है कि यह कुत्तों का भविष्य में विकासवादी इतिहास के साथ साहचर्य का एक अनूठा रिश्ता रहा है और वह कल्याण के लिए जिम्मेदार होने की एक नैतिक दुविधा पैदा करता है। सार्वजनिक स्वास्थ्य के संदर्भ में इसमें मानव स्वास्थ्य और कुत्तों के स्वास्थ्य दोनों के लिए चिंता व्यक्त करता है। पारिस्थितिकी संबंधी चिंताओं में आता है कि यह पर्यावरण की वहन क्षमता का एक प्रजाति है और वह जनसंख्या है जिसे सीमित संसाधनों को देखते हुए एक विशेष वातावरण द्वारा समर्थित किया जा सकता है। पशु नियंत्रण तरीके में इसमें पकड़ने, सामूहिक हत्या और हत्या और इच्छा मृत्यु के तरीकों के उपयोग नैतिक चिंताओं को जन्म देता है। वर्तमान नीतिगत ढांचा को देखा जाए तो इसमें पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 के तहत आवारा कुत्तों को मारना दंडनीय है। इसमें आवारा कुत्तों को यातना देना और उन्हें इस तरह से कहीं ले जाने से उन्हें पीड़ा होती है, क्रूरता की श्रेणी में रखा गया। भारतीय पशु कल्याण बोर्ड, जिसके तहत इसको बढ़ावा देने के लिए उन्नीस सौ बासठ में पीसीए 1960 के तहत गठित एक वैधानिक सलाहकारी निकाय। पशु जन्म नियंत्रण कार्यक्रम, जिसका उद्देश्य नसबंदी और टीकाकरण के माध्यम से आवारा कुत्तों को नियंत्रित करना होता है। और इसमें न्यायिक दृष्टिकोण को देखा जाए तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने विभिन्न आदेशों में विशेष रूप से उल्लेख किया है जो कि कुत्तों के स्थानांतरण की अनुमति नहीं दी जाती। आगे की राय में देखा जाए तो इसके लिए कुछ विभिन्न नैतिक दृष्टिकोण हैं, जैसे उपयोगितावादी दृष्टिकोण, डिओंटोलॉजी दृष्टिकोण, सदगुण नीति शास्त्र, अधिकार आधारित नैतिकता, उदारवादी दृष्टिकोण आता है।
आगे की राय में इसमें पहला आता है कि पशु नियंत्रण उपाय किए जाने चाहिए, जो कि सरकार को सिविल सोसाइटी के साथ मिलकर आवारा कुत्तों के समुचित टीकाकरण, नसबंदी कार्यक्रम व तथा पशु अपशिष्ट प्रबंधन सहित विभिन्न नीतिगत उपाय करने और उन्हें लागू करने की आवश्यकता है। अवसंरचनात्मक सहायता में होना चाहिए, प्रशिक्षण और शिक्षा होना चाहिए, नए रिश्तों का विकास होना आता है। इसमें अंतर्गत एक क्वेश्चन दिया गया है जिसको आप अपनी योग्यता के अनुसार इसे नैतिक योग्यता का परीक्षण कर सकते हैं। कि इसमें एक क्वेश्चन है कि महानगर में बेंगलुरु आवारा कुत्तों की बढ़ती संख्या से जूझ रहा है और कुत्तों के काटने की घटनाएं निवासियों के साथ संघर्ष और सुरक्षा को लेकर चिंताएं आम हो गई हैं। नागरिकों के कुछ समूहों ने कुत्तों के प्रति रोष बढ़ रहा है और आवारा कुत्तों को खाना खिलाने वाले या देखभाल करने वाले लोग आम लोगों की हिंसा का शिकार हो रहे हैं। प्रशासन पर सड़कों को आवारा कुत्तों से मुक्त कराने का दबाव है। तो उपयुक्त मामलों के आधार पर निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। तो इसके उत्तर आपको लिखना है और अगर, अगर आप इसको उत्तर को लिख सकते हैं, लिखते हैं तो आप हमारी ईमेल आईडी UPSC, आपको ईमेल आईडी इसमें पिन कर दी जाएगी, तो उस पर आप या दे सकते हैं। अब यहाँ पर ये एथिक्स से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। अब आता है सुर्खियों में रही योजना, जिसमें आती है सुकन्या समृद्धि योजना, जिसे हाल ही में वित्त मंत्रालय ने जनवरी मार्च 2024 की तिमाही के लिए सुकन्या समृद्धि खाता खोलने के लिए जो ब्याज दर थी उसे 8% से बढ़ाकर 8.2% कर दिया गया। इस योजना के उद्देश्य और मुख्य विशेषताओं के संदर्भ में देखा जाए तो इस योजना का उद्देश्य कन्याओं के लघु निवेश प्रदान करना और इनका शिक्षा और शादी के खर्चों को पूरा करने के लिए उपयोग किया जाएगा। यह वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आता है और इसे 2015 में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत शुरू किया गया था। यह बालिकाओं के लिए एक लघु जमा योजना है, जिसमें खाता खोलने के संदर्भ में देखा जाए तो यह डाकघरों और वाणिज्यिक बैंकों की अधिसूचित शाखाओं को खाता खोला जा सकता है और योजना के तहत 10 वर्ष की आयु तक किसी भी बालिका के नाम पर खाता खोला जा सकता है। इसमें खाता धारक के नाम में खाता बालिका का नाम खोला जाता है और इस योजना के तहत एक परिवार में अधिकतम 2 बालिकाओं के लिए खाता खोला जाता है। सुकन्या समृद्धि योजना यह लड़कियों की शिक्षा और विवाह पर होने वाले व्यय के लिए बचत की जाती है। यह जमा राशि पर उच्च ब्याज दर प्राप्त होती है और समय से पहले जमा राशि निकाली जाती है और आयकर अधिनियम की धारा अस्सी सी के तहत इसमें कर छूट प्राप्त होती है, जिसमें न्यूनतम जमा होती है वह एक वित्त वर्ष में दो सौ पचास रुपये, अधिकतम जमा एक वित्त वर्ष में एक दशमलव पाँच लाख रुपये और पात्रता में दस वर्ष से कम आयु की बेटियों के नाम पर होनी चाहिए, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है यहाँ पर यह टॉपिक फिनिश होता है। अब आता है परिशिष्ट में, जिसमें आती है प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना।
यह जो योजना है यह जनजातीय कार्य मंत्रालय के अधीन पाँच वर्ष जो कि 2021 से 2026 तक की अवधि के लिए शुरू किया गया है। यह जनजातीय उपयोजना के लिए विशेष केंद्रीय सहायता का संशोधित करता है। इसका उद्देश्य आवश्यकता के आधार पर ग्राम विकास योजनाएं तैयार करना है और अनुसूचित जनजाति की आबादी के लिए केंद्र एवं राज्यों में अधिकतम योजनाओं को कवर करता है। यह स्वास्थ्य, शिक्षा, कनेक्टिविटी और आजीविका जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों के लिए बुनियादी ढांचे में सुधार करता है। अधिसूचित अनुसूचित जाति आबादी वाले सभी राज्यों या केंद्र शासित प्रदेश होते हैं, जो कि इन राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में ऐसे कुल छत्तीस हजार चार सौ अट्ठाईस गाँवों की पहचान की गई है, जिसमें कम से कम पचास प्रतिशत आबादी एसटी की और कम से कम पाँच सौ व्यक्ति एसटी हैं। कार्यान्वयन एजेंसी में देखा जाए तो ये संबंधित राज्य केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन होता है, जो कि जनजातीय कल्याण का कार्य देखने वाले विभाग के एक नोडल विभाग के तहत कार्य करेंगे। इनका प्रकार एक केंद्र प्रायोजित योजना है, जो कि केंद्र सरकार द्वारा हंड्रेड परसेंट अनुदान दिया जाता है और इसका वित्तीय प्रावधान प्रत्येक चयनित गांव को प्रशासनिक व्यय सहित स्वीकृत गतिविधियों के लिए गैप फिलिंग फंड के रूप में बीस दशमलव अड़तीस लाख रुपए राशि प्रदान की जाती है, जिसमें आवंटित बजट में दो परसेंट प्रशासनिक और निगरानी व्यय के लिए उपयोग किया जाएगा। गांवों का चयन में देखा जाए तो इसमें छत्तीस हजार दो सौ अड़तालीस गांवों को पाँच वर्षों के लिए कवर किया जाएगा और प्रति वर्ष एक बटे पाँच गांवों का चयन किया जाएगा। इसके अंतर्गत आता है। योजना के अंतर्गत कुछ परियोजनाओं के प्रकार हैं, जैसे कि एक गांव से दूसरे गांव तक गांव के भीतर सड़क संपर्क होना, टेलीकॉम कनेक्टिविटी, विद्यालय, आंगनबाड़ी केंद्र, स्वास्थ्य उपकेंद्र, पीने के पानी की सुविधा, जल निकासी और ठोस अपशिष्ट प्रबंधन इसके अंतर्गत इसके कुछ प्रकार आते हैं। अब आता है सुर्खियों में रहे प्रमुख स्थल के बारे में, जिसमें आता है बड़नगर मेहसाणा या गुजरात, जो कि आईआईटी खड़गपुर में एक अध्ययन के अनुसार बड़नगर में आठ सौ ईसा पूर्व मानव बस्ती के प्रमाण मिले हैं। पेंच टाइगर रिजर्व नागपुर महाराष्ट्र में, यहाँ पर महाराष्ट्र में और मध्य प्रदेश में फैला हुआ पीटीआर भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय डार्क स्काई पार्क बन गया है। मिन चिनपड़ाऊ केरल, जो कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने केंद्र सरकार के कर्नाटक और केरल के साथ नोटिस जारी किया और इस नोटिस में केरल के कासरकोड जिले में मिन चिनपड़ाऊ के पहाड़ी क्षेत्र में एडो एंडोसल्फोन की डंपिंग करने की शिकायत मिलने जारी किया। सिक्किम, जो कि भारत का पहली बार दुर्लभ तिब्बती भूरे भालू को सिक्किम में देखा गया है। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल, जो कि पूर्वी कामेंग अरुणाचल प्रदेश में है, जो तीन दिवसीय तीन दिवसीय पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल का शुभारंभ हो गया। विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में ऐसे स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस का अनावरण किया गया है। चिन्नार वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि इडुक्की केरल में है, इसे हाल ही में केरल के चिन्नार वन्यजीव अभ्यारण्य में यूरेशियन युद्ध को देखा गया। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र तिरुनेलवेली तमिलनाडु में है, जो कि भारत और रूस के सहयोग से यह पावर यूनिट्स के निर्माण के लिए समझौते पर हस्ताक्षर करता है। अब आता है सुर्खियों में रहे स्थल के बारे में, जिसमें अंतर्गत आता है स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड जो है वह स्विट्जरलैंड और भारत ने सोलह वर्षों तक चली वार्ता के साथ मुक्त व्यापार समझौते पर।
सहमति पर पहुंच गए हैं। डेनमार्क की महारानी मार्गरेट द्वितीय ने बावन वर्षों तक सिंहासन पर आसीन रहने के बाद अपने सिंहासन त्याग की घोषणा की है और यूरोप की सबसे लंबे समय तक राज करने वाली यह सामग्री रही हैं। तो ये डेनमार्क के संदर्भ में। बाल्टिक सागर में कि रूस ने यूक्रेन पर बाल्टिक सागर में स्थित उस्त-लुंगा बंदरगाह के गैस टर्मिनल पर हमला करने का आरोप लगाया है। सऊदी अरब के संदर्भ में कि भारत और संयुक्त अरब में वार्षिक हज यात्रा में संबंधित एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। संयुक्त अरब अमीरात को हाल ही में पहली बार संयुक्त अरब अमीरात से आयातित कच्चे तेल का भुगतान रुपये में किया है। मालदीव, जो कि मालदीव की सरकार ने मालदीव प्रधानमंत्री के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करने के कारण अपने तीन मंत्रियों को निलंबित किया है। मॉरिशस के संदर्भ में न्यूज है कि कैबिनेट ने संयुक्त रूप से लघु उपग्रहों के विकास के लिए इसरो और Mauritius research and innovation council के बीच समझौते ज्ञापन पर मंजूरी दी है। अंगोला, जो कि ओपेक को में अंगोला ने ओपेक से सदस्यता छोड़ने की घोषणा की है। काबो वर्डे, जो कि डब्ल्यू एच ने काबो वर्डे को मलेरिया मुक्त देश के रूप में प्रमाणित किया है। इक्वाडोर इसे मोस्ट वांटेड कैदी के जेल से भाग जाने के बाद इक्वाडोर में पूरे देश में आपातकाल लगा दिया। पनामा नहर, जो कि भीषण सूखे का सामना कर रही है और इसके कारण प्राधिकारियों ने पनामा नहर से गुजरने वाले जहाज़ों की संख्या को छत्तीस प्रतिशत तक काम किया है। सेनेगल, जो कि रेड झील में नाइट्रेट के स्तर में अचानक वृद्धि होने के कारण इसके कारण यह झील सूखे की कगार पर पहुंच गई है। निकारागुआ, जो कि हाल ही में भारतीयों को लेकर निकारागुआ ग्राम जाने वाले एक विमान को मानव तस्करी के संदेह के आधार पर फ्रांस में रोक दिया गया था। तो इसके संदर्भ में ये विश्व के प्रमुख स्थल रहे हैं जो कि सुर्खियों में रहे। अब आते हैं प्रमुख व्यक्तित्व के बारे में, जैसे रानी वेलु नचियार जो है, यह तीन जनवरी 2024 को इनकी जयंती मनाई गई। रानी वेलु नचियार जो है वह रामनाथपुरम वर्तमान तमिलनाडु के राजा चेल्लामित्तु विजय रघुनाथ नाथ सेतुपति की पुत्री है और यह कई भाषाओं में दक्ष थी और इनका योगदान जो रहा है कि यह हैदर अली व गोपाल नायकर के साथ गठबंधन इन्होंने किया और इन्होंने महिलाओं के लिए एक सेना का गठन किया जिसे उदयाल कहा जाता है। नेक्स्ट आते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, जो कि एक विख्यात कवि और लेखक और अग्रणी सुधारवादक विचारक रहे हैं, जिन्होंने हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार को उन्हें जीवित किया और इन्हें खड़ी बोली के जनक के रूप में भी लोकप्रिय आते हैं। उनकी प्रमुख कृतियों में हरिश्चंद्र का हरिश्चंद्र चंद्र का कवि वचन सुधा आती हैं। अब आते हैं स्वामी श्रद्धानंद, जो कि इनका जन्म पंजाब के जालंधर में हुआ। यह शुरुआत में इन्हें मुंशी राम के जाना जाता है और बाद में वे स्वामी श्रद्धानंद के नाम से विख्यात हुए और वे प्रमुख समाज सुधारक थे। और अठारह सौ बयासी में उन्होंने आर्य समाज के सिद्धांतों को अपना लिया था और वो 1917 में संन्यास ले लिया था। और आर्य समाज में फूट के बाद उनके नेतृत्व वाले समूह ने 1902 में हरिद्वार में एक गुरुकुल की स्थापना की थी, इनके संदर्भ में आता है।
अब आते हैं स्वामी विवेकानंद जी कि स्वामी विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। वह भारत के महान दार्शनिक समाज सुधारक थे और उनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। स्वामी विवेकानंद का मुख्य योगदान धार्मिक दर्शन की प्राचीन प्रणाली वेदांत को लोकप्रिय बनाना और अठारह सौ सतासी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, जिन्होंने उन्हें गुरु स्वामी रामकृष्ण परमहंस का नाम रखा था। इसके अलावा उन्होंने बेलूर मठ की स्थापना की और उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन का भाषण दिया, जिसकी साहित्यिक कृतियों में राजयोग और कर्मयोग आदि आता है। अब आते हैं रास बिहारी घोष, जिनकी हाल ही में पुण्यतिथि के तौर पर इन्हें याद किया गया और ये मोतीलाल राय के नेतृत्व में गठित क्रांतिकारियों के युगांतर समूह में सक्रिय सदस्य थे। अब आते हैं होमी जहांगीर भाभा, जो कि देश में भाभा की पुण्यतिथि 24 जनवरी को रही है, उसके संदर्भ में इन्हें याद किया गया और वे भारत के परमाणु कार्यक्रम के जनक हैं और इन्हें उन्नीस सौ चौवन में तीन चरणों वाले परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के संदर्भ में प्रस्तुत किया है और डॉक्टर भाभा भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के प्रथम अध्यक्ष भी रहे थे। बीना दास, जिनका जो जन्म है वह पश्चिम बंगाल के एक महान क्रांतिकारी थी और इनका जन्म ब्रह्म समाज से जुड़ा हुआ, परिवार ब्रह्म समाज से जुड़ा हुआ स्वतंत्रता संग्राम में शामिल हुई। यह सुभाष चंद्र बोस को भी बीना दास के पिता से प्रेरणा मिली थी और इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विरोध जताने के लिए 1932 में कलकत्ता विश्वविद्यालय में बंगाल के गवर्नर स्टैनली जैक्सन की हत्या करने का प्रयास किया हुआ था। फिर आते हैं विक्रम साराभाई, जिनका जन्म अहमदाबाद में हुआ। ये भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक रहे और इन्हें के द्वारा कुछ संस्थाएं स्थापित की गई, जैसे भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद, भारतीय प्रबंध संस्थान अहमदाबाद, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम इसके द्वारा इनके द्वारा स्थापित किए गए और इनको कुछ पुरस्कार मिले गए हैं, जिनमें उन्नीस सौ चौहत्तर में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने सी ऑफ सेरेनिटी में स्थित एक मून क्रेटर वेसल का नाम बदलकर साराभाई क्रेटर किया गया और उन्होंने शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, पद्म भूषण, पद्म विभूषण आदि पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। रोहन बोपन्ना, जो भारतीय टेनिस खिलाड़ी रहे हैं, जिन्होंने पुरुष युगल रैंकिंग में विश्व के नंबर वन बनने वाले उम्रदराज खिलाड़ी बन गए और वे ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट में फाइनल में पहुंचने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन गए और इन्होंने एक ग्रैंड स्लैम खिताब में पाँच एटीपी मास्टर एक हज़ार खिताब जीते हैं और इन्हें 2012 से 16 के बीच ओलंपिक खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व किया और 2002 में भारत की डेविस कप टीम के सदस्य भी रहे हैं। यहाँ पर इस टॉपिक के साथ साथ यह मैगजीन भी फिनिश होती है, मतलब कि ये इसका लास्ट चैप्टर था जिसमें आपके तीन चैप्टर को कवर किया गया और भी कुछ परिशिष्ट के संदर्भ में थे उनको भी कंप्लीट किया गया। नेक्स्ट डे मतलब कि जब भी आपका ये फरवरी का करंट अफेयर आ जाएगा, ये मैगजीन आ जाएगी, तो उसको भी इसी तरीके से कंप्लीट कराया जाएगा। डे बाय डे आपको एक लेक्चर प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि जिस तरीके से इसको कंप्लीट करते आ रहे हैं। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।